हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू मेक सम चैनल प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आज मैं आपको बताने जारी इस सिल्वर का मूर्तिया या फिर सिल्वर की कोई भी चीज़े उसे कैसे दोया जाता है अब मैं इसे बताने के लिए आपके यहां पे लिया हुआ है रेमाल या कुछ भी तो उसे इस तरह से धोये अभी मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया है पानी उबल रहा है और इसमें मैं इस पर मैंने इस सिल्वर फॉल आड किया है और उसके साथ शाथ दिया अटकर ना है और उसके साथ एक चमज तक बेकिंग सोडा जो आता है वो आड करने हैं और शिल्वर फॉयल को पाने में डूबने देना है और इसके बाद हमारे पास जो भी शिल्वर के वस्तुया है उसे इस पाने में डालना है अब अब देख सकते हो यह उबल गया तो में जो मूर्ती है इसे उसके अंदर डालके डुबा दूँगे एक बार मतलब पूरा पानी अच्छे से लग जाए और इसके बाद मैं गैस ओफ करके एक तीन से पाच मिनित तक ऐसे ही रख दूँगे अब अब देख सकते हो यह मैंने गैस ओफ करने के बाद ऐसे निकाल रही हूँ एकदम अच्छे से क्लीन हो गया इससे आपको कुछ ब्रश करने की भी जरुरत नहीं है कुछ नहीं है सिर्फ अब मैंने इसे थंडे पानी में डुबा दिया है देख सकते हैं आप कितने अच्छे से चमक रहा है इसमें मैंने और कुछ भी नहीं डाला हुआ है सिर्फ वही पानी इससे निकाल के थंडे पानी में डाल दिया देख को अब चेंजस देख सकते हो कितने अच्छे से चमक रहा कुछ भी ब्लैक या फिर कुछ भी नहीं है इसी तरह से आप पायल को सब दो सकते हो ज़स्ट फाइम मिनिट में आपके सिल्वर के जो भी वस्तोय है बहुत ही अच्छे तरह से धुल जाएगा और यह बहुत आसान तरीका है इसे एक बर ट्राइ कीजिए और यह बहुत वर्क होता है और सब्सक्राइब और लाइक कीजिए मेरे चानल को थैंक यू